प्रोडक्ट डेवलपमेंट जो है उसका जो हमने अगर हम हिस्टोरिकली देखें तो हिस्टोरिकली प्रोडक्ट डेवलपमेंट के लिए there were distinct departments. For example there was engineering department, marketing वाले उनके पास आते थे, इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट को बताया कि जी ये रिक्वायरमेंट है कस्टमर की, मार्केट के अंदर ये नया प्रोडक्ट आने वाले हैं, तो इस किस्म का प्रोडक्ट आप भी डिज़ाइन करें। डिज़ाइन जो डिपार्टमेंट है वो उसको डिज़ाइन करता था और Production डिपार्टमेंट को उसने भेज देना। Production डिपार्टमेंट देखता था कि इसके अंदर क्या मटेरियल चाहिए, तो वो परचेज डिपार्टमेंट को भेज देता था कि जी ये मटेरियल लोकेट करो और हमें ये प्रोवाइड करो, और फिर उसको देखता था कि अब इक्विपमेंट के ऊपर वो प्रोड्यूस हो सकता है कि नहीं हो सकता। आ, देखा कि जी स्पेसिफिकेशन बहुत टाइट है, ये तो हमारे पास जो मशीनरी है वो ये प्रोड्यूस ही नहीं कर सकते, तो वो वापस आ, इनको वापस भेजता था डिज़ाइन डिपार्टमेंट को कि जी इसको चेंज करें स्पेसिफिकेशन। तो ये टू एंड फ्रो चलता रहता था अनटिल दे अग्री कि जी क्या इन्होंने प्रोडक्ट जो है फाइनल उसका डिज़ाइन अप्रूव होता था। लेकिन अब क्या हो रहा है कि आजकल ये टीम अप्रोच है। टीम अप्रोच कैसे है कि हर फंक्शनल एरिया जो है, फॉर एग्जांपल डिज़ाइन डिपार्टमेंट है, Production डिपार्टमेंट है, मार्केटिंग या सेल्स के लोग हैं, परचेज के लोग हैं, अकाउंटिंग वाले हैं, ये सब एक टीम बन जाती है, वो बैठते हैं और जो मार्केटिंग डिपार्टमेंट या सेल्स ने बताया प्रोडक्ट या प्रोडक्ट मार्केट के अंदर लाने का, तो वो डिज़ाइन डिपार्टमेंट उसको डिज़ाइन करके उधर ही ले आता है, बताता है कि ये हमारा डिज़ाइन है। Production वाले बताते हैं कि जी ये इतनी स्पेसिफिकेशन, टाइट स्पेसिफिकेशन हम तो प्रोड्यूस नहीं कर सकते, तो उधर ही उसके डिसीजन हो जाता है। परचेज़ वाले बता देते हैं कि ये मटेरियल अवेलेबल है नहीं है, कितना कॉस्टली है। फाइनेंस वाले बता देते हैं कि ये जो कॉस्ट कैलकुलेशन है उसके हिसाब से ये प्राइस इसकी ठीक नहीं पड़ेगी जितने की मार्केटिंग वाले कह रहे हैं कि जी प्राइस होनी चाहिए। और सो वो उसी वक्त उसी टीम के अंदर वो सारा डिज़ाइन हो जाता है और उस जो डिज़ाइन होता है वही फाइनल डिज़ाइन बन जाता है। It is also called concurrent engineering. वो उसको लेकर आजकल काम हो रहा है और उस बेसिस के ऊपर बड़ी तेज़ी के साथ ये जो प्रोडक्ट डेवलपमेंट है ये होती है। अब हम इसका इश्यूज देखें प्रोडक्ट डेवलपमेंट के अंदर, तो इसके अंदर इश्यूज हैं कि जो डिज़ाइन है वो रोबस्ट होना चाहिए। रोबस्ट क्या मतलब है कि अगर छोटी स्पेसिफिकेशंस उस डिज़ाइन में चेंज भी कर दें तो उस पर कोई नेगेटिव इफेक्ट नहीं होगा उसकी परफॉर्मेंस के ऊपर, ठीक है। It is robust, simple design है, आसानी के साथ प्रोड्यूस हो जाएगा, उसके अंदर ज़्यादा चेंजेस, जब थोड़ी चेंजेस वगैरह की तो उससे उसका जो एक्चुअल परफॉर्मेंस है उस पर कोई इम्पैक्ट नेगेटिव नहीं पड़ेगा। दूसरा है मॉड्यूलर डिज़ाइन किस तरह डेवलप करें।
मॉडुलर डिज़ाइन इसलिए क्योंकि it is easy to assemble the product अगर मॉड्यूलर डिज़ाइन है। आ, देखा होगा कि प्रिंटर है, उसके अंदर टोनर डालना है, पुराने जो प्रिंटर्स थे उसके अंदर वो स्क्रूज वगैरह लूज़ करने पड़ते थे, टोनर निकालना पड़ता था, नया टोनर डालकर स्क्रू टाइट करते थे, तो एक हेडेक होती थी। अब क्या है कि आपने टोनर लिया, वो एक वो प्रेस किया, उसको बाहर निकाला, दूसरा टोन टोनर उसमें रखा, वो खुद ब खुद स्लाइड करके अंदर जाकर उधर अपनी जगह पर फिट हो जाता है और और कुछ करना नहीं पड़ता। So the modular design has become more easy to handle and fast to assemble. फिर कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन है, uh, वो उसका टेक्नोलॉजी आ गई है, कंप्यूटर एडेड मैन्युफैक्चरिंग की आ गई है, virtual reality technology develop product development use हो रही है, वैल्यू एनालिसिस हो रही है, तो ये सब चीज़ें इसके अंदर हो रही हैं। अगेन अगर हम देखें रोबस्ट डिज़ाइन, तो product is design so that small variation in production और assembly do not adversely affect the product. ये जैसे मैंने पहले बताया कि थोड़ी सी चेंजेस में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आ, इसकी वजह से लोअर कॉस्ट होगी, सिंपल डिज़ाइन होगा, तो आ, उसको क्वालिटी भी अच्छी हाई क्वालिटी होगी। Modular design basically easily assemble किए जा सकते हैं, कंपोनेंट और मॉड्यूल्स बनाए होते हैं, सब असेंबलीज बनाई होती हैं, जो कि इजीली आप उसको असेंबल कर कर नया प्रोडक्ट ले आते हैं। इसके अंदर फ्लेक्सिबिलिटी आपके लिए होती है, आसानी के साथ आप इसको परफॉर्म कर सकते हैं। Then we have computer aided design and manufacturing. Basically computer aided design software है जिसके बेसिस के ऊपर आप पूरा प्रोडक्ट डिज़ाइन कर सकते हैं। और कंप्यूटर एडेड मैन्युफैक्चरिंग के लिए you need computer aided design, क्योंकि उससे फिर वो लिंक होता है विद मैन्युफैक्चरिंग और ये ऑटोमेशन के अंदर आप इसकी Production कर लेते हैं। सो कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन के साथ then you link computer aided manufacturing. Virtual reality is basically physically आप प्रोडक्ट को नहीं देख रहे, आप वर्चुअली उसको देख रहे होते हैं। आपने वो ग्लासेस लगाई होती हैं, उसके अंदर वर्चुअली थ्री डी के अंदर वो प्रोडक्ट नज़र आ रहा होता है और you can see कि जी इसका क्या क्वालिटी क्या है। आ, आपको उसके लिए फिज़िकली वो आपके सामने प्रोडक्ट मौजूद हो उसकी ज़रूरत नहीं होती, तो वर्चुअली आप कर लेते हैं, फिर उसको डिज़ाइन वगैरह कर कर उसकी Production वगैरह शुरू की जा सकती है। इसी तरह कस्टमर्स भी वर्चुअली उसको देख कर उसका ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। So this is a new technology जो कि आप आजकल यूज़ किया जा रहा है इन प्रोडक्ट Development। फिर वैल्यू एनालिसिस है। It is basically value analysis is something जो कि इंजीनियरिंग एनालिसिस का टाइप भी है, लेकिन ये होता है Production के दौरान चेंजेस, Production के अंदर प्रोडक्ट को बेहतर बनाना, प्रोडक्ट के प्रोसेस को बेहतर बनाना, मोर इकोनॉमिकल बनाना, वो है डिज़ाइन स्टेज के अंदर। जो मैंने बताया कि वैल्यू इंजीनियरिंग की जो बात हम कर रहे हैं वो डिज़ाइन स्टेज पर है। वैल्यू वैल्यू एनालिसिस ये Production स्टेज के अंदर होता है कि उसके अंदर स्लाइट इम्प्रूवमेंट्स वगैरह करनी हो और मोर इकोनॉमिकल बनाना हो उसकी Production, तो इसको हम यूज़ करते हैं वैल्यू एनालिसिस को।